Hey guys welcome back to my channel waste material craft में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं photo frame. Photo frame क्या चीज़ से हम बनाने वाले हैं? Photo frame हम एक Waste cardboard से बनाने वाले हैं, क्योंकि आप सभी को तो पता ही है मेरे यूट्यूब चैनल पे वेस्ट मटेरियल का ही craft मिलने वाला है। तो वीडियो स्किप करने से पहले या वीडियो दूसरा बदलने से पहले ये वीडियो को ज़रूर से देख लीजिएगा, क्योंकि आपके बहुत काम का ये वीडियो है। तो cardboard से हम photo frame बनाने वाले हैं, तो चलिए बनाते हैं। हाँ, और उससे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, ये वेस्ट मटेरियल का जो craft हम करने वाले हैं ना, इसमें आपका तो फायदा है ही है ही, साथ में अपने देश का, अपने एनवायरनमेंट का बहुत ज़्यादा फायदा है। तो अपने लिए ना सही, अपने देश के बचाने के लिए ज़रूर से आप वेस्ट मटेरियल से कुछ ना कुछ यूनिक बनाना सीखिए। मैं ये नहीं कहती हूँ कि सिर्फ आप craft ही करिए, लेकिन हाँ, वेस्ट मटेरियल से आप बहुत कुछ बना सकते हो। अगर आप भी मेरे साथ देश में थोड़ा सा भी योगदान देना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को देख ले, और जैसे जैसे मैं वेस्ट मटेरियल से कुछ ना कुछ यूनिक चीज़ और क्रिएटिव चीज़ बनाती रहती हूँ, वैसे आप भी देखिए और आप भी सीखिए। तो ये सब वीडियो देखने के लिए तो आपको चैनल तो सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करने से आपका फ़ायदा है। कभी भी मैं वीडियो डालूंगी तो सबसे पहले आप ही के पास पहुंचेगा, आपको पता चल जाएगा कि आज हम वेस्ट मटेरियल से क्या बनाने वाले हैं। तो चलिए ज़्यादा ना बकबक करते हुए चलते हैं वीडियो बनाने की ओर। तो ये जो cardboard है, ये जो आप गाइस देख रहे हो, ये वाला cardboard, ये फ्लिपकार्ट का cardboard है। हमने कुछ सामान ऑर्डर किया था तो उसमें ये cardboard आया था। तो आपके भी घर में कोई भी कैसा भी cardboard होना चाहिए, बस वो थोड़ा थिन होना चाहिए, थोड़ा सा मोटा होना चाहिए, क्योंकि हम जो बनाने वाले उसके लिए हमें थोड़ा सा मोटा cardboard चाहिए। ठीक है, तो चलते चलते हैं, बनाते हैं। और वीडियो आपको अगर अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलना, और ज़्यादा पसंद आए तो शेयर कर दीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना तो भूलना ही मत।
तो हमें cardboard ले लेना है और एक ब्लैंक पेपर ले लेना है, सीज़र ले लेना है। उसके बाद जो photo frame हम बनाने वाले हैं उसके साइज़ के अकॉर्डिंग अपने cardboard को कट कर लेना है। तो cardboard को कुछ इस तरीके से कट करने के बाद जो हमने ब्लैंक पेपर लिया था वो पेपर को उस पर स्टिक कर देना है। बिल्कुल अच्छे तरीके से देखिए, जैसे जैसे वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप दिख रहा है इसी तरीके से आपको स्टिक कर देना है। बीच में हम एक बड़ा सा कट लगा लेंगे, उसके बाद उसे भी अच्छे से स्टिक कर देंगे ताकि दोनों साइड अपना अच्छे से अपना photo frame अच्छे से दिखे। सेकंड प्रोसेस पे आते हैं। तो सेकंड प्रोसेस ये है कि हमने ग्लिटर पेपर का फ्लावर बनाना है। तो आप अपने पसंद का भी ग्लिटर पेपर ले सकते हो, ग्लिटर पेपर का कलर ले सकते हो। तो कुछ इस तरीके से राउंड कर लेना है और बाद में उसे कट कर लेना है। उसे कट करने के बाद एक के ऊपर एक के ऊपर स्टिक करते जाना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद उसे थोड़ा ड्राई होने के लिए रख देना है। उसके बाद ग्रीन पेपर लेना है और हम उससे अपना लीफ बनाएंगे। लीफ बनाने के लिए हमें लीफ शेप में कट कर लेना है। उसके बाद लीफ को और थोड़ा सा सुंदर लुक देने के लिए लीफ को थोड़ा जिगजैग जिगजैग करके फोल्ड कर देना है। उसके बाद उसे ओपन कर देना है तो कुछ इस तरीके से लीफ बन के तैयार हो जाएगी। और अपना ग्लिटर शीट भी सूख चुका है। उसके बाद हम, मैंने उस पर फेविबॉन्ड का ग्लू यूज़ किया है। आप चाहो तो ग्लू गन भी यूज़ कर सकते हो। ऐसे कोई ग्लू यूज़ करना ताकि वो अच्छे से स्ट्रॉन्ग हो और स्टिक हो सके। तो कुछ इस तरीके से उसे स्टिक करके राउंड कर देना है। मैंने उसे थोड़ी देर रबड़ से बांध के रख दिया है ताकि वो अच्छे तरीके से स्टिक हो जाए। उसके बाद बीच में से उसे कट लगा लेना। ये हमारा फ्लावर बनके तैयार है। कमेंट में ज़रूर से बताना कि फ्लावर कैसा लगा आपको। थर्ड प्रोसेस की ओर चलते हैं, अब हम उसे स्टिक करते हैं। तो हमें कुछ इस तरीके से स्टिक करना है। पहले अपना लीफ, उसके बाद फ्लावर, कुछ इस तरीके से स्टिक कर लेना है। उसके बाद हमने कुछ गोल्डन बीड्स लिए हैं। आप अपना फेवरेट, आप अपना पसंद का बीड्स ले सकते हो। इस तरीके से सारे में ग्लू कर लेंगे डॉट डॉट। उसके बाद हम अपना बीड्स को स्टिक कर लेंगे कुछ इस तरीके से। वीडियो में देख लीजिए। इसके बाद ये सारा बीड्स स्टिक करने के बाद अगले प्रोसेस की ओर चलते हैं। उसे उल्टा कर लेना है और उसके बाद जो हम फ़ोटोज़ उसमें लगाने वाले हैं वो फ़ोटो को अपने माप के अकॉर्डिंग उसे स्टिक कर लेना है। उसके बाद ये देखिए हमने फेविकॉल से उसे स्टिक कर लिया है और उसके बाद हम उसमें अटैच कर देंगे। इसके बाद ये हमारा ऑलमोस्ट photo frame बनके तैयार है, लेकिन अगर पीछे cardboard नहीं लगाएंगे तो हमारा photo frame जल्दी ख़राब होने की चांसेस है। इसके लिए कुछ उसके ही साइज़ का cardboard काट के उसके बाद हम उसमें स्टिक कर देंगे। पीछे हैंगिंग के लिए मैंने वुल लगा दिया है, आप चाहो तो पेपर्स भी स्टिक कर सकते हो। ये देखिए हमारा वॉल हैंगिंग बनके तैयार है। कैसा लगा, पसंद आया तो लाइक करना। Thank.